भाव नहीं मिलने से ATMC नाराज स्पेकर चुनाव पर वोटिंग से परहेच करेगा विपक्ष। राजनात ने ममता को किया फोन। लुकसबा अध्यक्ष स्पेकर पत के लिए संसद में सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच रार ठन गई है। दोनों ही तरफ से उमीदवार मैदान में है एंटी के पास इस पत को जीतने के लिए परियाप्त संख्या बल है। वही कॉंग्रिस की अगुवाई वाले इंडिया गडवंदन को पश्वी मंगाल की मुख्यमंतरी ममता बनची की पार्टी की रुख से अस्मंजस में डाल दिया है। टीमसी का कहना है कि स्पिकर चुनाफ के लिए उमीदवार का चेयन करनी के लिए उनसे नहीं पूचा गया। ऐसे में अगर स्पिकर के चुनाफ पर वोटिंग की दौरान टीमसी सदन से बाहर भी चली जाती है तो इंडिया घडवंदन की किरकिरी हो जाएगी। सुत्रो निकाह की संख्याबल को देखती हुई समाजबादी पार्ठी के नीता राम कोपाल यादव ने कल शाम हुई बैठक की दौरान सुझाब दिया कि इस मुद्दे पर मद्दान नहीं होना चाहिए। ऐसा का जाता है कि टीमसी भी इस विचार से सैमत है आपको बता दे कि इस में टीमसी सांसद डेरिक ओब्रोईन और कल्यान बनरजी भी शामल होए थे। नारास मम्ता को बनाने के लिए कॉंग्रेस सांसर राहूल गांधी ने टीमसी सुप्रीमो मम्ता बनरजी के साथ 20 मिनट तक टेलीफोन पर बात की इसके बापजूत मंगलवार तीरात तक टीमसी ने इंडिया गडवन्दन के उमीदबार का समर्थन करने पर अपना रूख अस सचीव से सी वेनु गुपाल के साथ साथ अन्ने गडवन्दन दलों की परतिनिधी भी मौजोद थे इससे पहले मंगलवार को एंडी द्वारा सत्रवी लोगसभा में अध्यक्ष रही ओंबिरला को इस पत के लिए फिर से उमीदबार बनाया इसके बाद इंडिया गडवन में सबसे वरिष्ट शांसद है कॉंग्रिस की वरिष्ट नीता राहूल गांधी पर कटाक्ष करती हुए टीमसी के एक वरिष्ट नीता ने कहा हमने पस्टम बंगाल में अपने दम पर उन्ती सीटे जी थी हम तब इंडिया गडविन्दन का हैस्ता नहीं थे इसलिए अगर होगी एंडी ने भी ममता परजी से संपर किया है सुत्रों ने कहा कि रक्षा मंतरी राजवनात सिंग ने मंगलवार दुपर ममता को फोन किया टीमसी के एक नेता ने कहा दोनों ने अध्यक्ष के मुद्दी और विपक्ष दुवारा बाचपा के उमीदबार के शादी में आमंतरुत करना चाहते हैं तो आप मुझे शादी की सुभा फोन नहीं कर सकते पश्रिम बंगाल में टीमसी नेताओं ने कॉंग्रस की कथित एक तरफा फैसले के आलोशना की और कहा कि ममता नाराज है सियम के करीबी सुत्रों ने कहा कि वह इस बात से हैरान थी बिना किसी दल से चर्चा की नाम की खोशना कर दी